So well hey guys, namaste, welcome back to my channel and this is me, khushin कैसे हूँ आप सब लोग, I hope ये अच्छे होंगे और आप लोगों ने last वो जो policy check करने का या अपना investment amount check करने वाला वीडियो देखा है कि नहीं प्लीज comment में बता ना क्योंकि उस पर views बहुत कम आये तो मुझे लगा कि जादा लोगों ने अब तक देखा नहीं है और आज की वीडियो में एक comment आई थी मेरे पास जिसका मुझे reply देना बनता है क्योंकि ये comment थोड़ी important है और अगर ऐसी important comment आपकी भी हुई तो definitely मैं आपका भी reply दूँगी वैसे तो बहुत सारी comments आ रही है कि यार कितने लोगों की कितने सारे पैसे जो है चले गए है और अब तक मिले नहीं है तो देखो I am one of them also तो एक comment जिसके आई थी मैं screen पे लगा दूँगी इनके कहने के मताबिक यह है कि इन्होंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो इस तरह से वादा कर रहे है कि पैसे आ जाएगे पैसे आ जाएगे बट कुछ होने वाला है नहीं तो लोगों को उल्लू ना बनाया जाए इनका यही कहना था तो मैं आपको बता दूं कि रेखो मैं भी आप लोगों की तरह ही एक investor रहे चुकी हूँ Royal Twinkle Star में और मैंने भी अपने पैसे लगाए है मेरे खुच के और मेरे फादर के हम दोनों के पैसे में invested है और वो चीज जो है हमें 2008 से start करी थी और हमारा जो पूरा complete हो रहा था 2000 कुछ 13 में हो रहा था जितना भी हमारा investment amount था और 2016 में हमको refund मिलने वाला था ठीक है ऐसा कुछ सीन था 16 या तो 18 देखो अच्छा से याद भी नहीं एतना time हो गया बट ऐसा कुछ हुआ नहीं जितना payment देना था मैंने पूरा भर दिया लेकिन अब तक कोई भी refund नहीं मिला तो देखो मैं भी आप लोगों की तरह ही हूँ मैं भी eagerly चाहती हूँ कि यार मेरी मेहनत के पैसे उस time तो मैं मतलब एक्दम बच्ची थी college going थी और जो मैं part time job करके कमाती थी ना वो पैसे मैंने उसमें डाले अपने उपर खर्चा ना करके एक investment में डाले और वो डूप गए तो कितना बड़ा मेरे लिए दुख की बात है क्योंकि part time job करके मुझे hardly ना तीन या साड़े ती नजार उस time पे मिलते थे तो वो पैसे में इसमें डाल देती थी कुछ भी खुद के लिए नहीं रखती थी तो बहुत बड़ी बात है मेरे लिए आप भी समझो तो मैं ऐसी किसी के emotion के साथ खेलने के लिए वीडियो नहीं बना रहे हूं और मतलब कोशिश कर रहे हूं कि देखो कोई भी हमारे पास ना senior का option है ना government के थू को respond आ रहा है ना हम किसी legal authorities में इन चीजों को ले जा पा रहे हैं तो मैंने इतले सपनी तरफ से एक छोटा सा contribution देने का try कर रहे हूं कि यार मैं वीडियो बनाती हूं लोग अगर जुडेंगे मेरी अगर लोगों को सही लगी कि लोग मेरे साथ चुडेंगे तो इन future में एक whatsapp group बना लूँगी और फिर हम कुछ अगर साथ मिलके देखो एक जन से कुछ नहीं होता बट एक साथ अगर बहुत लोग जुडते हैं जैसे पांच उंगले जुडती है तो एक मुठी बनती और मुठी से मुक्का मारो तो थोड़ा पंच हिट होता है तो जब एक साथ लोग तो में भी हो सकता है कि हमारी चीजों के ऊपर भी government को सुनवाई जल्दी से जल्दी करे और जल्दी से जल्दी इसका solution लाए या हमारा refund मिले मेरा सोच यह है ठीक है देखो give up कर देने से तो वैसे भी नहीं मिलने वाला बट एक कोशिश तो कर ही सकते है ना मैंने यह सोच कर यह चैनल पर वीडियो डालना स्टार्ट किया है ठीक है तो अगर आप लोगों को सही लगती है मेरी शीजे या मेरी बाते तो आप लोगों मेरे साथ ज़रूर जूड़ना और मैं किसी की emotion के साथ नहीं यहलना चाहती भाई आप लोगों को नहीं लगेगा नहीं फील हो रह हूं तो तब तक के लिए stay tuned रहो updated रहो मेरी शैनल के साथ definitely मिलाओंगी जो चीज़े मैंने बोली है मैं ज़रूर करूंगी तो आप लोग प्लीज थोड़ा सा विश्वास रखो यार मैं सब जगह से थोड़ा मोडा जितना भी मुझे जो भी information मिल रहा है सब कुछ try कर रही ह कि मैं डालूंगों को at least मुझे भी information मिलेगी और मैं अपनी information को जितने लोगों तक पहुचाऊंगी सामने वाले बंदे की भी help होगी मैं बस यही intention से वीडियो जाल रही हूं तो आप लोग बताओ आप लोगों को क्या राय लगती है आप लोगों को क्या फील हो रहा है कि as अगर आपके पास अधर वे हैं अधर option है तो भी आप लोग definitely comment में बताओ तो हम उसी साब से भी सोचेंगे ठीक है तब तक के लिए stay tuned रहो stay updated रहो मिलेंगे next वीडियो में पापाई